क्लिक करो सब्सक्राइब बटन पे और फ्रेस करो इस बैल आइकन पे ताके आप देख सको वीडियो सबसे पहले हेलो गैस विलकम तो माई यूटूब चैनल तो इस वीडियो में आपको बताना हो आप टाइटल बार में मैंन्यू कैसे एड़ कर सकते हो जैसे आपने काफी अप्लिकेशन देखे रहे हैं कि तो साइड बार में मैंन्यू रहते है और नीचे कोई मैंन्यू देता है और फिर को इस वीडियो में यही बताने रहे हैं कि आप देखे तो यह शेयर का बटन ब्रेट का बटन और आप देख सकते हूं यह फेस्बूक इंस्टाग्राम अबाउट इस एप्लिकेशन इसमें कैसे एड़ कर सकते हो और इसे वीजीबल इन्विजीबल कैसे करना वह भी मैं बतान इस फोन के अंदर मैंने about this application के अंदर दो चीज दिये हुए Facebook और Instagram की तो इसमें मैं click करके आपको visit करके भी दिखा देता हूँ जैसे मैं star पर click करता हूँ जहां मैंने rate का दिया हुआ और इसमें मैंने WhatsApp का link डाला हुआ करता हूँ तो मेरे mobile के इंस्टाग्राम अल्रडी इंस्टाओल है तो डारेक इंस्टाग्राम ओपन हो जाएगा और यदि नहीं इस्टाओल हो तो डारेक वह website पर जाके ओपन करेगा वह जैसे कि मैं आप उपन करता हूँ आप टाइटल बार के इदर दे सकते हो जिसे युजर का बार बार रेट और शेयर के बटन पर ध्यान जाएगा उसे वह रेटिंग आपके अप्लिकेशन को अच्छा एप्लिकेशन रहेगा तो देगा तो चलो डारेक चल जाते मेरे क्रिट कैसे करना वह मैं आपको बता देता हूँ बहुत है सिंपल इस वीडियो को प्रेंट तक देखे कुछ भी स्किप मत कीज़े तो आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ जागा और आप खुद ही अपना एप्लिकेशन बहुत ही बैतर और अच्छा बना होगे तो आप आप देख सकते हो मैं आगए मेरे कंप्यूटर स्कीन पर तो आपने भी तक में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए मैं बहुत सारे इंट्रेसिंग वीडियो लेके आते रहता हूँ आप देख सकते हो बहुत सारे मैं इंट प्रोजेक्ट कर लेता हूँ तो यह मैंने टाइटल बार मेन्यू करके नाम रख दिया है इस प्रोजेक्ट का तो मैं हर चीज आपको करके दिखा तो जिससे आप इसली समझ पाओ खुद अच्छा आपका अपका एप्लिकेशन में इसली आप बना पाओ तो जैसे आप देस लगेगा तो यह कंपोनेट आपको इधर ड्रैक कर देने इधर आप देख से तो जैसे कि शेरिंग का आपको शोशल के अंदर मिल जागा इस शेरिंग वाला जिससे कोई भी यूजर अपना एप्लिकेशन को शेर कर सके तो यह हम लगाने वाले इसमें बटन और इसके बाद के अंदर आपको कुछ टाइप करना पड़ेगा क्या टाइप करना वह आपको डिस्क्रिप्शन भी मिल जाएगा आप देख सकते हो एंड्रोइड इंटेट अक्शन डॉट व्यू यह आपको टाइप करना तो यह मैं इधर डाल देता हूं जिससे मुझे ब्लॉक के अंदर बार बार डालने के ज़रोगत नहीं मैं एक बर इसमें डाल देता है तो जिसनी भी बार यहाट्रिटी स्टार्ट के अलगलग read चीज में आइकन तो जो यह प्रोवाइड करती है application के बहुत सारे material जो आप अपने application के अंदर डाल के अपना application इस तरह आपको यह डाउनोड कर लेना है इसको इसके बाद फिर मुझे चाहिता शेयर गा तो इदर देख सकते हो इदर नीचे थोड़ा सा स्क्रोल करना आपको शेयर का बटन मिल जाएगा देख सकते हो यह अपने को मिल गया इस पर क्लिक करने के बदिसे मैं उपर करता हो ब है यह दोतो पर किसे मिल जाएगए जिसमें फोलडर को उपन करने के लिए रिगार्डिंग बहुत सारे आपको सौटे पर मिल जाएगे इसके बाद मैं 2x पर क्लिक कर देता हूँ इदर आप देख सेगे तो यह वाला तो यह वाला 25 dpi का मुझे श्टार वाला मिल गया तो इससे मैं है ना एक्स्ट्रेक्ट विदाउट कंफोर्मेशन पर क्लिक करता हूं यह मैं क्लिक traded without कंफ़रमेशन पर इस पर आनने के बाद आप देख सेकते हैं जाहां मने युआ है अश्टार का आपको नहीं दिखते हैं जुम करूंगा तो आपको दिखेगा प्रॉपरली तो देख से तो यह स्टार का एक्सट्रेक कर लिया उसका नाम में चेंज कर देता हो रिनेम करके को छोटा सा नाम रखेए स्ट रख देता हूँ जिससे मैं जब इसे यूज करूँगा मैक्रोड के अंदर तो मुझे छोटा नाम ही डालना पड़ेगा और इसके बाद शेयर का चाहिए तो इसका शेयर का मैं ओपन करता हूँ यह जिप फोल्डर को इसके बाद यह टू एक्स में जाता हूँ इससे भी एक्स्टेक without confirmation इस पर क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सेंट यह भी ऐक्सटेक हो चुका हूँ इसको क्लिक करना है इधर क्लिक करने के बद आपको UPLOAD करना वो दोने 이미sche इसोड करने तो इसमें अपलोड करने तो इसमें बार कर दीए अब मैं दूसरा ही में जो की इन वी अपलोड कर देता हो थे दोनों मेर अपलोड हो चुके अब यह अनों को मैं यूज करूँगा अब मैं इसे close कर देता हूँ इसके बाद close करने के बाद आभ आपको आ जाना है block के अंदर अब बहुत ही simple है सभी चीज आपको screen के अंदर मिल जाएगे सभी component आपको screen के अंदर मिल जाएगे तो सबसे पहला आपको एक screen initialize वाला component ले लेना है इसके बाद फिर आपको एक screen initialize menu वाला component ले लेना है ये दो component को आपको इधर ले लेना है ये लेने के बाद वापी से screen के अंदर आने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रोल करना है सबसे पहला आप देख सकते हो यह देख सकते हैं पूरा का पूरा आप copy कर लेजिए यह copy करने के बाद फिर इदर आपको सबसे पहला icon अब icon हमारा क्या इदर asset पर click करना है asset पर click करना नहीं एक star का icon एक share का icon है तो यह same to same आपको नाम लिखना है तो इदर मैं क्यों बता रहा था आपको छोटा नाम लिखने के लिए तो इदर आपको confusion ना रहा है तो इदर अब इसके बाद हम बात करते हैं इदर name का तो इदर हमें डालना है star यह एक star मतलब rating के लिए और इसके बाद फिर name नेम जो कि हमारे शेर के लिए यह शेर डाल दिया अब यह same to same आपको इदर copy कर लेना है इदर copy करके क्यों मैं बता रहा हूं इसका भी एक reason है वह मैं आपक स्क्रीन पर आने के बाद आप देख सकते हैं नीचे स्क्रोल करना तो आप देख सकते हैं यह वाला मिलेगा title बार icon selected तो title बार में जो icon है उससे select कर लिया तो इसके बात क्या होना चाहिए तो if condition आपको लगाना है if condition में चेक करना चाहिए उसने user ने कौन सा icon select किया है तो इस यसके बाद फिर आपको logic में आना है logic में बाद two वाल मिलेगा यह आपको लगा देना यह लगाने के बाद आप देख सकते हैं इधा name लिख twitch complicated वाला है तो इसे आपको कॉपी करना है कॉपी करने के बाद यह आपको लगा देना है उसके वापीस से से इफ कंडिशन लेना है इदर नीची इफ लगा देना है इफ लगाने के बाद वापीस से कॉपी करना है और यह वाला आपको इदर लगा देना है और इधर यह स्टार क देखिए डिस्क्रिप्शिन में पार्ट टू करके लिखा रहेगा तो आपको समझ में आ गया रहेगा तो आपको यहां तक अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और नेक्स वीडियो को देख लिए तो ठैंक यू सो मच फॉचिंग इस वीडियो